हाई गाई भरस्तर बाइलोजी चैनल में आपका श्वागत है कैसे हैं आप लोग है आप लोग घर में सुरक्षित हैं बहुत अच्छी बात है रिप्रोडक्षन के बाद है आज हम लोग के लिए बहुत ही महत्पुन टॉपिक्स है जनन स्वास्त जनसंख्या नियंत्रन इबंपरिवार नियोजन और योन संचारित रोग सेक्षुरी ट्रांस्मिटेड डिजीज और इस वीडियो में हम लोग जनन स्वास्त जनसंख्या नियंत्रन और सेक्षुरी ट्रांस्मिटेड डिजीज के दिभिन पहलूं से रूबरू होते हैं अब आज का जो वीडियो शुरू होने के पहले मैं जो वह दो पंक्ती जो जिससे आप मोटिवेट होते हैं और मैं स्वेंग मोटिवेट होता हूं उसके साथ सुरू करते हैं भरोसा खुद पर रखो तो वह ताकत बन जाती है और दूसरों पर रखो तो वह कमजोरी बन जाती है आप कब सही थें इसे कोई याद नहीं रखता लेकिन आप कब गलत से इसे सब याद रखते हैं इसलिए दुनिया की यह फित्रत है दोस्तों कि आपकी अच्छाई कोई याद नहीं रखेगा आपके अंदर जो अच्छाई है उसकी कोई बखान नहीं करेगा लेकिन आपकी कमिया ढूंडेंगे उससे आपको निवटना है उनकी कवियों को भी साकरात्मत आपको लेना है और आपको आगे बढ़ना है स्वामी विवेका नंद जी के उसकथन को याद किजिए जिसमें उनने कहा था कि तुम मुझे पसंद करो या मुझसे नफरत करो दोनों ही मेरे पक्ष में हैं किसने कहा था स्वामी विवेका नंद यूथ आइकोन सुकते हैं उनने कहा था कि तुम मुझे पसंद करो या तुम मुझे नफरत करो दोनों ही मेरे पक्ष में हैं क्योंकि अगर तुम मुझे पसंद करते हो तो मैं आपके दिल में हूँ और तुम अगर मुझसे नफरत करते हो तो मैं आपके मन में हूँ पर रहूंगा आपके पास ही यानि जीवन के हर कठीर प्रस्ण का जीवन से ही हर मिलता है इसलिए आपको अपने आप में भरोशा लानी है अपने आप पर विश्वास करना है और इसी विश्वास के साथ प्र नगती के मार्व को प्रसस्त करना है आपकी कोई प्रसंशा करता है कोई शिकायत करता है कोई कम्या निकालता है दोनों को ही सक्रात्मक तरीके से लेना है कम्या निकालता है उसके भी आप दिमाग में है और जो प्रसंशा करता है उसके भी आप दिल में है इसलिए दोनों को तो साकात अब्लेटे आपको आगे बढ़ना है तो आज हम लोग जर्चा करेंगे और री पर अप्रड़ुक्तिव हेल्ड फामली प्लानिंग और सेक्श वली ट्राउस्ट भी एस्टी. सबसे पहले जनन्स्वास्त री प्रोड़ुक्तिव हेल्थ क्या है री अश्र्द रबता होगा कि स्वास्तों मैंने पढ़ा है इसमें डव्यू यू ने कहा है कि स्वास्त वह अवस्था है जिसमें बेक्ति, सारेली, मानसिक यानि बहुत ही सामाजी भावनात्मक रूप से पूश्ट होते हैं यानि फीजिकली, मेंटली, सोसली और इमोशनली की बात होती है जनान स्वास्त कि क्या आप सेकता है जनान सोचिए आज से कुछ वर्ष पहले तक कि बड़े भयावा में देखा जाता देखा गया और वो आकरे बताया कि बच्चियां जिनकी कम उम्र में साधी हो जाती है और वह अगर बच्चे को जर्म देती है तो बहुत से ऐसी मां जर्म देने के बाद अपने जान को गवाँ पैशती थी उनके प्राण चले जाते थे उनके जीवन उनके अस्तित पर खत्रे के बादन मड़ाते थे और वे अपने जीवन से हाथ दो क्यों ऑखिर उनके स्वास क्या जनन्न के लाईक उप्यूत नहीं थे प्रिपेर तो आज हम लोग टोपिक दे रहा है आप पूरी वीडियो को देखेंगे बहुत बहुत महत्पुन तक्षों को इसमें दर्शाएंगे और चर्शा करेंगे जो आपके लिए आपके परिवार के लिए आने वाले पीडी के लिए बहुत ही सार्थक सित होगा तो आएए शुरू करते हैं री पॉर्डॉक्टिव हेल्थ एकॉर्डिंग टू वर्ल्ड हेल्ट ओर्गनाज़शन डब्लु एच according to the World Health Organization WHO reproductive health means a total well-being in all steps of reproduction that is physical, emotional, social and behavioral, Who have who have prepared following guidelines about the knowledge of reproduction and reproductive health it is moral right of every human being to know about what a first point of her population its ill effects and need to control it knowledge of reproductive organs and sexually transmitted disease sex education and awareness about reproduction birth control devices prevention of sex abuse and sex related crimes here we discussed about what is reproductive health according to the World Health Organization reproductive health that means we should maintain the such type of health which are able to reproduction that means they are physically mentally emotionally socially and behaviorally treated that is body health and it should be maintained in other ways child wearing and women's health care about the women's health is a very essential for every family no doubt women's health is very essential for every family society and nation as well malnutrition and stress during pregnancy are the major causes of ill health and child bearing women through proper family planning programs and other measures the health of women can be maintained some of the following measures can be taken what is measures by avoiding unwanted pregnancy by avoiding unwanted pregnancy by limiting the number of birth and proper time gap between subsequent pregnancy bearing the child at optimum age the most proper age for bearing a child for women is between the age of 20 to 35 years and by providing sufficient and balanced nutrition to pregnant and lactating women in deep and Mozambique girls when children with conservative, women are in the age of 20, the people of poverty already have funded what is weigh in their nursery, the goes along with gender, women is Epidemic that visited theחive and THEMSee from the Videoc Site section of the मंदी सभी तक्षों के साथ एक संपूर्ण स्वास्थ है जो सारीरी मानसी भावनात्मक और ब्यवहारिक रूप से पुष्ठ होते हैं वैसा स्वास्थ जो सारीरी मानसी भावनात्मक सामाजिक और ब्यवहारिक रूप से संपुष्ठ हो और उसी से प्रजनन की किरिया जब होती है तो वैसे जच्चा और बच्चा यानि जो बच्चे होते वो भी और उनके जो मा और बच्चे दोनों स्वास्थ होते हैं और देश, सोसाइटी के लिए, परिवार के लिए, बहुत उप्योगी होता है, तो जनन स्वास्त के विषय में कौन-कौन सी जो पहलू है, उसको ध्यान देने की बात है, तो जनता के भी जनन संबंदी वीश्यों पर विभिन उपाय करना, जैसे और यो वीज्यो, वीज्यो, प्रोग्रामिंग, परचार परसार्स, ये उसके बाद उसके बैनर्स के द्वरा, सुलोगन्स के द्वरा, ये परचार परसार्स समाज में, और खास करके वैसे बश्तियां में, जो अभिवंचित वर्के हैं, जाना सिक्षा का आभ हाब है अभी भी, और वो इसको नहीं समझते हैं, और कम उमर में ही साधियां कर देते हैं, अपने बच्चों को, उस एरियाज में, उस छेत्रों में ये बहुत महत्पून है, विद्यालों में भी आज योन सिक्षा की परहाई पर ध्यान देनी होगी, और इसलिए एर्थ-9 स्टेंडर्स से ही योन सिक्षा से जूजी बातों को समाहित किया गया है, यानि विद्याल जनकारी सिक् ्षा में भी Yakmun सिक्षा परहाई देना बहुत जरूरी है, यान यहान संचारित रोग ऐसे वी रोग है, जो यान की जहारा फैलते हैं तो इसके बारे में भी लोगों को बताना जनकार देना अवस्यक्س tutte कि स्वक्षड को लोगों में यॉन समंद्र सिख्षा देना गर्वती माताओं को देखवा समंद्द सिख्षा देना अस्तरपान के महत्व को भी बहुत जरूरी है लोगों तक पहुंचाना तुकि अस्तरपान बहुत से लोग इसके अभी भ्रांती में हैं कि मां का पहला दूद नवजासिस्व को नहीं मिल पाता है जब बहुत जरूरी है इसके अलाबा यह संबन्दी अपरात के बारे में भी शिख्षा देना बहुत जरूरी है जनल स्वाष्त के लिए भी समस्याइं तो इस तरह से हम देखे कि खास करके जो मा प्रीगन लेडी है तो उनके लिए से भी बहुत मात्पूने कि उनका जो पूशन हो किस तरह से भो खास करके अनुवांटेड्ड पीदिनसी गर्व जब गर्व नहीं रहे गर्व जब है तब ही वो अन्वांटेल प्रिवेंसी नहीं हो इसके लावा गर्वकाल जो दिया गया है एक आइडियर जो स्वास्त विज्ञान की तरफ से वो बीस वर्ष से 35 वर्ष के आयू में ही जो जनन स्वास्त है वो उपयोगी है और वो स्वास्त के देशी से बहुत महत्पून है बीस से 35 वर्ष में ही अगर एक मां बच्चे को जन देने के लिए और स्वास्त विरूप में हुआ रहती है इसका मतलब यह है कि जनन स्वास्त बहुत महत्पून तत्य है। और इसे हर परिवार के लोग को, समाज के लोग को जाना जरूरी है, जिससे जच्चा और बच्चा दोनों सुरक्षित रह सकता है। और हमारा कही ने कही देस जनसंख्याय बिर्धी से भी जुरा हुआ है, जनसंख्याय की बात है इससे भी हुआ महत्पून चीज़ है तो हम लोगों ने रिप्रोड़क्टिव हेल्थ को देख लिया जनल स्वास्त क्या है और जनल स्वास्त के बारे में कौन-कौन सी साभधानिया है इसे हमें बढ़तने की जायुवत है इसे आप नोट कर देजिए तो तो नो वी दिसक्स्ट आप थामली प्लेन अंग इन अधर वर्ट इस इस अवाल पॉपलेशन चौन चौन ट इस अवरे इस इस वाल इस। इस आप टूटेन इसू नट न फ़ोल पॉपलेशन है बिकौन एस दीएस वरल इंड्या अच्छिक, एल्र roku दूस सर देड Pierा, फेह बिखते हमशी IlतREE-AN il प्रोपलियन स्वेट अंग्ध। अफु चुछ सोब्सांग इंड्मेमेफ्ट का शमेना विखिध। अच्छिछ टोरे of drinking water, good houses, education and medical care that means all the family planning program is being run by the government to create awareness and to attain the following objectives to avoid unwanted birth, to have proper time gap between two pregnancies, the limit of the number of children in the family, to maintain a balance between home economy and size of family, to provide total welfare of a small family including nutrition of the child of its pregnant women, subsequent care of the child and elimination of ensure her survival. That means, आपने देखा कि मानव की जो और सिमित जन्संख्या के करण आज पूरे विश्व में जिस रफ्रास रिर्फ्तार से जन्संख्या बढ़ रही है खासर के भारत भारत देश आज आज के डेट में 1.33 बिलियन मार्को भी पार कर गिया है ऐसी सिती में एक परत्यक देखती के लिए चाहे वह वोजन हो, आवास हो, स्वास्विजा हो, पेजल हो, वस्त्र हो, ये सबी चीजों का आभाव हो जाएगा और आभाव हो जाएगा तो अस्तितु खत्रे में जाएगा है तो इसके जरूरी है कि जनसंख्या को सिमित रखना ही जनसंख्या नियंतर करता है तो लिमिट दा पोपुलेशन इस कॉर्ड पोपुलेशन कॉन्ट्रोल तू लिमिट दा पोपुलेशन इस कॉर्ड पोपुलेशन इस कॉर्ड पोपुलेशन कॉन्ट्रोल यानि जनसंख्या नियंतर क्या किसे कहते हैं तो जनसंख्या को सिमित रखना ही जनसंख्या नियंतरन है क्या है तो जनसंख्या को सिमित रखना ही जनसंख्या नियंतरन कहलाता है तो इस तरह से हमने देखा और एक पर्त्याक बेक्ति के लिए अगर अब लोकन किया जाए तो उनके लालन पालन अपने बच्चों के लालन पालन हो उनकी सिख्षा का प्रवंध उनके आवाशन की प्रवंध उनके आवासन स्उदने की बात हो तो वह नहीं हो पाता है तो इसी लिए हमें जरूड亦ी है कि परिवार के संक्ष्या को क्या करें लिमिट करें भारत सरकार के के द्वारा उनिश्व एकावन में in 1951 में परिवार नियोजन की शुरुवाद थी गई परिवार नियोजन की शुरुवाद द्वारा सरकार के द्वारा उनिश्व एकावन में यह प्रश्ण पूछता है और यह आपके किसमें यह आपके बहुत से competitive exam में यह प्रस्ण पुछे आते हैं कि भारत में परिवार नियोजन की शुरुवाद कब हुई थी तो यूर आंसर बिल भी 1951 family planning started तो आपने देखा कि जनसंख्या को सिमित कैसे करेंगे और कहीं न कहीं यह बहुत महत्पून चीज है कि परिवार के संख्या को हम कैसे सिमित क्योंकि भारत एक विकास सील देश है हमारे पास संसाधन सिमित मत्रा में है और जनसंख्या के द्रिष्टी से हम दुनिया में दूसरे नंबर पे है तो भूभाग हमारे पास कम है हमारे पास अंसाधन सिमित है तो जनसंख्या हमारी बहुत ती ब्रिष्टी से बढ़ रही है तो ऐसी शिति में हमें जनसंख्या नियंतर करना बहुत में द्रिष्टी से तो जनसंख्या हमारी नियंतर के लिए दोगेर्या है एक अक्रम उन्हेम आपीफिसियल मेथड यह किसी के आया तो यह विल वी ए स्टॉप दो पॉपलेशन तो इडिस अप्किटिव मेथट इंख इस्मॉल समय इडिसर्वांटेज उट्वांटेज वेडिवाइगंड नार्च फैमली Muscle should be educated about the various ways and fertility control. So, we should accept contraception, garb-nirudha. Garb-nirudha kya hai? Contraception is the avoidance of pregnancy by preventing the fertilization of ovum. Garb-nirudha kya hai? Contraception. Contraception, garb-nirudha kya hai? So, garb-nirudha kya hai? Contraception is the avoidance of pregnancy. Contraception is the avoidance of pregnancy. Contraception is the avoidance of pregnancy by preventing the fertilization of ovum. By preventing the fertilization of ovum. So, garb-nirudha kya hai hai, jiske dvara undanu, yarni ovum ko initiation hoonay se rokta hai. जब ovum nishecithi naahi hoongay, to, yccti me, phir woh jaygote ka formation nahi hooga, जैसा कि हम लोगों ने भी production में देखा है, इसके पिछले वाले वीडियो में, female reproductive system में हमनों देखा था, fertilization, तो जब यह fertilization नहीं होगा, ovum fertilize नहीं होगा, तो उससे embryo नहीं बनेगा, jaygote नहीं बनेगा, embryo नहीं बनेगा, और pregnancy नहीं रुखेगी, किसी देखा गया है, वाट इस contraception, और यह आज इससी पर, contraception से कारा नहीं, हम population control, population को control कर रहा है, तो contraception is the evidence of pregnancy, by preventing the fertilization of ovum, तो हम इसके लिए, कौन कौन सी प्रकिरिया है, तो पहला हमने देखा, कि natural method, natural method, यानि क्या होता है, तो natural method में क्या होता है, कि जिसको प्राकिर्तिक बीधी कहते हैं, प्राकिर्तिक बीधी, तो प्राकिर्तिक बीधी से, किस प्रकार को हम गर्ड धारन्द को रोक सकते हैं, तो इसमें बताया जाता है, कि अगर कुछ दिनों तब मैठून या संभोग को रोक दिया जाए, तब उस दवरान इस्तिरी के योणी में, वीज़ परवेस नहीं करेगा, जिस से अंडानून निसेचन की संभावना नहीं होगी, अता, शंभोग के समय समंजन अंडानून निसेचन को रोका जा सकता है, और समानता मासिक धर्म या मासिक सा मेंश्रो साइकर के चवदह में दिन अंडासर से परिपप अंडानून निकलते हैं, अथार्थ अंडासर के दो मासिक चक्रों के करेग बीच में होता है, और उस चवदह में दिन, मेंश्रो साइकर के चवदह में दिन के आसपास, अगर संभोग से दूर रहा जाए, तो अंडानून का निसेचन नहीं होगा और प्रिग्नेंसी नहीं होगी, लेकिन यह भी सफर नहीं है, कभी कभी मानविए भूर के कारण, यह क्या है, वैसी सिती में यह भूर हो जाती है, और फिर प्रिग्नेंसी रुख जाता है, इसलिए यह बहुत कारण विधी नहीं है, दूसरा है, आर्टिफिस्यर यह मेकेनिकल मेथर, इसको कहते हैं, मेकेनिकल मेथर, यानि यांत्रिक भी थी, तो यह आज परखावी है, और इसे आजकल पर्योग में लाया जाता है, तो आर्टिफिस्यर, जो मेथर और कॉंट्रासेप्शन्स है, वो आजकल उप्योगी सावित हो रहे हैं, तो जिसमें, मेकेनिकल मेथर में, पहला है, विड्रॉल टेक्निक् विड्रॉल टेक्निक्स, विड्रॉल टेक्निक्स क्या होता है, तो यह ऐसा देखा गया है, कि क्वेट्रॉल टेक्निक्स में क्या होता है, कि जब एक मेल और फिमेल क्वेट्रॉल के स्टेज में होते हैं, जब कॉपुलेशन के स्टेज में होते हैं, तो इजएकुलेशन के पहले, सीमें एजएकुलेशन के पहले, वो पेनिस को वेजिना से निकाल कर अलग डिश्चार्ज करते हैं, जिससे सीमें वेजिना में डिश्चार्ज नहीं होता है, और उससे यह फॉर्मेश, यह फर्ट गया गया दूसरा मेथड इसमें हैं बैरियर मेथड है भी कि बैरियर मेथड से खिस प्रगार गर्म को रोका जा सकता है गर्म को निरोधित के रूप में जाता है इससे पहला है आप देखते होंगे कॉंडॉम इसको निरोध बोलायता है Condom Barrier Methods में Condom It is used by men It prevents the Deposition of semen into the Vagina Use of condom also protects Both male and female from Sexually transmitted Disease and AIDS तो male Penis में Condom का निरोध का इस्तेमाल करते हैं ताकि जब ये Cooperation के दर्मियान इसे सीमें डिश्चार्ज होता है तो फिर बैजिना में नहीं जाता है तो इस तरह से यहां गड़ भी किसना भबना नहीं रहती है और दूसरा जो महत्पूर्ण चीज है कि इसके इस्तेमाल करने से Condom से Sexually अगर male में कोई Sexually transmitted disease है तो इससे बचा जा सकता है तो ये Sexually transmitted disease को ही Protect करता है दूसरा इसमें आता है diaphragm Condom के बाद आता है Condom ये male इस्तेमाल करते है Condom किसके को करते हैं Male करते है diaphragm तो ये diaphragm क्या है तो diaphragm जो है diaphragm ये female female दोड़ा इस्तेमाल होता है और ये rounded latex cap होता है quailing spring के रूप में और ये vagina के deep में ये adjust कर दिया जाता है और जिससे क्या होता है semen को sperm के injury को जाने से रोकता है तो ये diaphragm condoms male लगाते है diaphragm female लगाता है और इसके बाद एक है IUCD method ये आज कल बहुँ ज्यादा पर्योग हो रहे है IUCD intra intrauterine contraceptive device intrauterine contraceptive devices आई यू सीडी आई यू सीडी दे इंट्रा यू टिराइन contraceptive डिवाइसेज जो commonly known as लूप इसको लूप या कॉपर टी कहते हैं और ये आज कल ज्यादा तर इस्तिमाल होते हैं IUCD जो है intrauterine contraceptive device जो है जिसे लूप हो या कॉपर्टी है ये एक निश्य समय के लिए चाहे हो तीन साल के लिए हो या पांच साल के लिए इसका इस्तिमाल होता है और इससे क्या है the birth control pills by taken only by female every day और इसमें क्या है this is inserted in the uterus of female female के uterus में यहा fit होयाता है तो ये हमने barrier method को देखा अब ज़रा chemical method को देखें के रासाइनिक विधिक के द्वारा आपने दिख लिया होगा विड्वाल method टेक्निक्स है उसके बाद barrier method में condoms diaphragm and iucd intrauterine contraceptive device इसमें copper T आते हैं अब हम लोग chemical methods में रासाइनिक विधिक द्वारा की स्था से हम लोग गर्व को रोख सकते हैं तो chemical method में हम लोग देखें के रासाइनिक विधि में क्या होता है तो espermicides पहला क्या है espermicides हमने pesticide की बात सुना है पेश्ट को मारने वाला यहां सपर्ष्ट है espermicides यानि espermicides are the chemical which kills the esperm espermicides वेरा साइन है जो esperm को मार देते हैं इसका इस्तिमाल कब होता है इंटर्पोर्स के पहले कोपूलेशन के पहले क्या होता है यह प्रिमेल में इसको यह डाल दिया जाता है और उसके बाद जैसे यह यह होते हैं तो वह एस्पर्म को एस्पर्म को यह मार दिया जाता है दूसरा है oral constrictive of birth control OC OC oral contraceptives और बर्थ कंट्रोल पिल्स बढ़ कंट्रोल पिल्स और टेकन और प्यटम एवरी डेश्प इल्ए और एक भी तो उपी ब्रस पिल्स के रूप में गौ्रवा रूप में महिलाएं लेती हैं ताक उन से लेने से क्या है फिर वो कॉंट्राशेप्शन्स में राते हैं और फिर पिंगेंटे और अंत में हैं सर्जिकल मेथधर सर्जिकल मेथधर आज कल यह भी बहुत फर्भावी है और यह बिल्कुल एश्यूर्ड है इसमें किन्तु परंतु की कहीं समभावना नहीं है अब यह सर्जिकल मेथधर जो है सर्जिकल मेथधर ऑफ कॉंट्राशेप्शन्स आर एविलेबल इन बोथ मेल और फिमेल दोनों में यह है जैसे पहला है वैशोटोमी क्या है वैसेक्टोमी वैसेक्टोमी क्या है तो वैसेक्टोमी इस पर्फर्म इन मेल्स मेल्स में भी सर्जिकल द्वारा ऑपरेशन्स के द्वारा इन दिस मेथधर एश्मोल इंसीजन और मेड़ इन साइड थैस्टोम और थैस्टोम के पास जो क्या होता है वार्स डिफ्रेंस है या उसको कट दिया आता है वार्स डिफ्रेंस को कट दिया आता है और काटने के बाद वो है वहां से फिर सीमेल नहीं जा पाता है और इस तरह से टुबेक्टोमी इस तरह से फिर मेल में और दूसरा जो है टूबेक्टोमी टूबेक्टोमी यह मेल में देखें क्या होता है काट दिया आता है एसपर्म डख्ट को और यह टूबेक्टोमी फिर में होता है फिर में क्या होता है तो यह फिर में जब ओवरी से फैलोपियन टूब उट्रस चूट जाता है तो इस पर क्या है कि फालोपियन ट्यूब को काट दिया आता है काट दिया आता है जिससे एक जो है उट्रेस में परवेस नहीं कर पाते हैं तो एक उट्रेस में नहीं आता है तो इसमें क्या है कि इस तरह से यह तो यहां से इसको कार दिया रता है और मेल में भी इस तरह से जो यह गया है इसको यहां कार दिया रता है इस तरह से रैसेक्टोमी और टुबेक्टोमी यह ओपरेशन के द्वारा होता है और एक महत्पून चीज यहां है MTP के बारे में आप लोगों ने सुना होगा कि MTP क्या होता है तो MTP, Medical Termination of Pregnancy और ऐसा कहा भी गया है कभी कभी लोग गर्भ पात कराते हैं जो तीन माह तक ही होता है और या इसो प्रप्टाइज तक गेट राइड अफ अन्वांटेड फेटर्स के लिए MTP का इस्तिमाल होता है यानि गर्भ पात जिसे कहते हैं और तीन माह से पूर्भी गर्भ पात होता है Medical Termination of Pregnancy MTP क्या है MTP Medical Termination of Pregnancy MTP यानि सुख्षित गर्पा एक डॉक्टर्स की देख रेक में अब जब जरुष होती है तो यह ऐसा होता है अब हम लोग आज का तिसरा टॉपिक्स है H.T.D. यानि यौन संचारित रोग यौन संचारित रोग क्या है इसकी अब हम लोग चर्चा करेंगे यौन संचारित रोग क्या है जैसा कि नाम से ही असपश्ट है यौन संचारित रोग तो हम लोग अब H.T.D. देखे आए बहुत ही महत्पून है यह सभी वर्ड के लोग को निखास करके जो किशोर वर्ड के बच्चे हैं हमारे किशोर है उन्हों वे लोग को बहुत ज़्यादा जवड़ी है क्यों कि वे सिक्स एजुक्रिशन के बारे में नहीं जान पाते हैं और भूल बस कुछ ऐसा गलती कर पाते हैं जिससे इससे वह ग्रसित हुए आते हैं तो जिसको एस्टी रीज बोलते हैं एस्टीटी एस्टीटी जयानि सेक्श्वली एक ट्रांस्मीटेड डीजीज इंदी क्या होगा यौन संचारित रोग जैसा कि नाम से ही अस्पस्ट है कि यौन संबंद से होने वाले संक्रामग रोग को क्या कहते हैं सिक्श्वली जरन संचारित रोग या लेंगिक संचारित रोग या वह यौन संचारित रोग कहते हैं Sexually transmitted disease वे रोग जो यौन संबंद के द्वारा एक बेक्ति से दूसरे बेक्ति में होते हैं और ऐसे रोग जो कई तरह के रोगानू जैसे बैक्टिरिया, वाइरस, परजिवी, प्रोटोजवा, इस्ट जैसे माइक्रोप्स याने सुक्ष्णूप के द्वारा होते हैं और ये रोगानू, ये माइक्रोप्स मनुष्णी के योनी यानि वैजिना, मूत्र बमार, यूरित्रा जैसे रिप्रोप्टिप पार्ट, जरनांग या मूख के द्वारा या गूदा जैसे अस्थानों से नम या उस्थन वातावणने बढ़ते हैं तो उन वैक्तियों में ऐसे रोग होने की समभना अधिक होती है, जो एक से अधिक वैक्तियों के सांथ लैंगिक संबंद रखते हैं और हमारा जो देश हरत है, यहां खास करके शादी के बाद जो लैंगिक संबंद की जो परंपरा है, परनाली पदती है और हमारा यह के बहुत ही सम्रिद हमारी शंस्क्रिती रही है, इसलिए एक श्चिरीज की हमारे यहां अन्य विक्सित राश्ट्र कमर्स करत कम हैं, लेक इसके दूस्प्रभाव से अनविग्य होने के कारण, यानि ऐसे भी रोग हैं जो जरनांग द्वारा एक से दूसरे व्यक्ति में होते हैं, that means sexually transmitted disease is spread by sexual contact with infected person, sexually transmitted diseases यौन संचारित रोग, STD, sexual transmitted disease disorder में STD बोलते हैं, spread by as spread by sexual contact with infected person यानि संक्रमित बेप्ति के साथ लेंगिंग संबंद अस्थापित करने से यौन संसारित रोग होते हैं, और इसको STD को veneral disease भी कहते हैं, STD को veneral disease भी कहते हैं, इसे आप बहुत गवर से सुनिएगा बच्चो, STD, sexual transmitted disease, यौन संचारित हो, इसको veneral disease भी कहते हैं, और ये ये बैक्टिरिया के द्वारा, वाइरस के द्वारा, पोटोजोंस के द्वारा होता है, कुछ STD जो common है, उसे आप देख लिजिए, गोनोरिया का नाम आपने सुना होगा, और इसका spelling, compression में भी, पूछा जाता है, गोनोरिया, जीस तरह से, डारिया का spelling होता है, उसी तरह से, गोनोरिया का द्वारा होता है, और इसका बैक्टिरिया का नाम है, नेसेरिया गोनेरी, नाम के बैक्टिरिया से, ये गोनोरिया नाम का STD है, यौन संचारित रोग है, जो होता है, और इसके symptoms क्या क्या है, तो जरन आंग में, उरेत्रा में, पेन, पेशाब के समय, इरेशन के समय, पेन, फूल इरेशन होता है, इन फाल्रमेशन और रेक्टरम, गूदा में जरन होता है, थ्रोट, आइज में भी, गला में, आँख में दर्द होता है, और इसकीन लीशन और इरेत्रा है तो ग्रोनिया भी सिफिलिसे से होता है छिसी यह भी बैक्टेडिया द्वारा होने वाला रोग है और इसके बैक्टेडिया का नाम नाम है त्रीपैनूमा पॉलीडियम त्रीपैनूमा पालीडम और सिंटम्स ऑफ इंफ्ल्रामेशन ऑफ म्युकोसा मेंबन जनाइटल ट्रैक रेक्टम बक्टल कविटी अनिलेशन अफिस्किन्स तो इस तरह से इसमें भी जनाइटल पार्ट है इसके रेक्टम्स है बकल है इसमें दर्द होता है इसके बाद जेनाइटल हर्पीस यह भी एस्टिरीज का नाम है जेनाइटल हर्पीस यह योन संचारित रोग ही है और यह वाइरस से होता है यह मैंने देखा यह बैक्टिरिया से होगा पूच्चान पूछेगा कि एस्टिडीज से आप क्या समझते हैं और दो एस्टिडीज का नाम बताएं तो एस्टिडीज तो आपने समझ गया तो दीजी एस्प्रेड वाई सेक्ष्वल कॉंटेक्ट इंफेक्ट परसन वाट डूमीन नाम दो रोक का नाम बताएं गुनोरी या सिफीलिस उनने वाले गुनोरीय असिवलिस से उनने वाला जैनायटल हर्पीस ओ जो यह इनकूरीबल है और प्रोडूस पे principle और पेनिस वहाई मैं इनना उपि बहुत दर्द होता है इसमें उसके वाद जनाइटल वार्ट होते हैं जनाइटल वार्टस जो वार्स है तो यह भी वार्स होते हैं और जनाइटल वार्स हीमन पैपिलोगा वार्स लेजर सरजरी और लेजर सरजरी के अलबा किसी के दुवार यह यह नहीं होता है इसका मतलब है कि आपने अपने शैक्मीक्शद्ट्ट्रेतश दिजीज याने सेक्ट्रे टर्मिस्ट्ट्ट्रेट इसाएग्जिज्ड ग्युश्ट्र milli Durant इसका आरफ के बारे में आपने तुनाओगा Acquired Immune Deficiency Syndrome, EDS, Acquired Immune Deficiency Syndrome, EDS, Acquired Immune Deficiency Syndrome. इम्यून के जगा इम्यूनो भी होता है, इसलिए बच्चों ध्यान देंगे Acquired Immune या Immuno Deficiency Syndrome, यह भी जो है STDs है, और जैसा कि आप जानते हैं, EDS is Sexually Transmitted Disease, it is a serious human health problem throughout the world. It was first detected in USA in 1981, today near about 20 million people in the world are HIV positive. और the positive agent of AIDS is HIV, Human Immuno Deficiency Virus, HIV के दोणा यहां होता है. तो निशितूप से आज के इसे वीडियो लेक्चर में बच्चों, हम लोगों ने बहुत ही महत्पून टॉपिक, री पोडॉक्टिव हेल्थ, जनन स्वास्त, फैमिली प्लानिंग और पोपुलेशन कंट्रोल जनसंख्या नियंतन या परिवार नियोजन और अंत में STDs, यौन संचारित रोग के विभीन पक्षों से आवगत हुए, आप मुझे विश्वास है कि आप जनन स्वास्त या जनसंख्या नियंतन और खास करके जो यौन संचारित रोग है, इसको समझ आपके विक्सित हुई होगी, आप इसे समझेंगे, अपने आपको स्वस्त रखेंगे, अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने जनन इस लेक्षर्स के द्वारे जो प्राथ होते हैं, उसको सिर्स भी करेंगे, उसको जहां नीठ है, जहां लगता है कि अज्ञानता है, और अज्ञानता एकान, वहां संक्रमन की संभावना है, तो आप उसे अपने जिए, आपके पास जो जो थैंपने जो नोलेज है, आ सियर करेंगे, ज्ञान बाटने से बढ़ता है बच्चो, आपकी समझ लिक्सित होगी, और हमारा उद्देश रही है, कि आपके यह मर्स्ति सक सिमीत रह जाए, हमारा उद्देश है, कि शेवा भाव, आप जो प्राप्त करते हैं, उसको आप तो सोसाइटी के लिए, कहां त मकसद नहीं है, मेरा मकसद है कि यह सूरत है, वो सूरत बदलने चाहिए, तो बच्चो, पुरा वीडियो आप जरूर देखेंगे, मोटिवेशनल वीडियो का जो आप लोगों ने कमेंट किया, मुझे बहुत हुआ, मैं मोटिवेट खुद हुआ, मुझे वो इंसेंटिव क मिला, आपका बहुत शनेह मिला, इस तरह से, अब तक यदि कोई बच्चे ऐसे हैं, जो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं, वो जरूर सब्सक्राइब कर दें, वेल आइकन को प्रेश कर दें, नोटिफिकेशन के लिए, लाइक्स कर दें, कमेंट्स करें, आप कमेंट्स मुझे प्रवलित करता है, मुझे एक हिम्मत नहीं उजा देती है, और आप इसे आवस्चत लोगों तक जरूर शियर करें, अपना आप ख्यार लखेंगे, बहुत बहुत धन्देबाद,